शुरू करो स्टार्ट, स्टार्ट, जल्दी करो हर्यप, हर्यप, चलो, मूव, मूव, खरीदो, बाई, बाई, चड़ो, क्लाइम, क्लाइम, रोलो, वीप, वीप यहां पर बच्चे को रोने को हम बोलते हैं क्राई, जैसे बच्चा बहुत तेज तेज चिला कर रोता है, तो उसे हम बोलेंगे क्राई, और जैसे बड़े लोग होते हैं, वो एकदम आसु बहाते हैं, और धीरे धीरे मनी मन रोते हैं, तो उसको हम बोलते हैं वीप, इसलिए जहां भी wherever हमेशा के लिए forever उठाओ पिक जब भी हम कुछ हलका फुलका ऐसे नॉर्मल कुछ समान उठाते हैं तो हम उसके लिए पिक यूज करते हैं लेकिन जब भी हमें कुछ heavy चीज उठानी होती है तो हम उसका lift का यूज करते हैं उठाओ के लिए ठीक है lift हम word यूज करेंगे चलिए आगे बढ़ते हैं गिरादो drop drop घूमो turn जैसे कि आपको कहना है कि पीछे घूमो तो आप कहेंगे turn around turn around ठीक है मदद करो help help बाहर निकलो exit exit रुको stop stop मारो hit मारने को हम यहां पर hit बोलेंगे जैसे की डंडे या जैसे की टीचर होते हैं डंडे से मारते हैं लाटी से मारते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं hit ठीक है और पीटने को हम क्या बोलते हैं beat क्या बोलेंगे हम beat ओके खहरना stay stay दे दो give यह पैन मुझे दे दो give me this pen ठीक ह भेजो, send send ले लो, जैसे कि आपको कहना है कि इसे ले लो, तो आप क्या कहेंगे take it, take it ठीक है, ले आओ आपको कोछ चीज मंगा नहीं है किसी से तो आप कहेंगे bring this, इसे ले आओ bring this, ठीक है आशिरवाद दो, bless me bless me हारो, lose जीतो, win win सफल हो जाओ, succeed succeed कल्पना करो, imagine imagine आराम करो, relax relax विश्वास करो, believe जैसे कि आपको कहना है मेरा विश्वास करो तो आप कहेंगे believe me believe me क्या हो गया, what's wrong what's wrong मैं बीमार हूँ I am sick या फिर आप कह सकते हैं I am ill I am sick या फिर आप कह सकते हैं I am ill नीचे आओ come down stairs stairs मींस होता है सीडिया ठीक है, अगर आपको कहना है किसी से कि नीचे आओ तो आप कहेंगे come down stairs और वही अगर आपको कहना होगा कि उपर जाओ तो आप कहेंगे go up stairs go up stairs रो मत don't cry don't cry क्या हुआ what happened what happened मुझे चोट लग गई I got hurt I got hurt बाहर जाओ go out go out निकल जाओ get out get out और कुछ anything else anything else और कुछ नहीं nothing else nothing else बाहर आओ come out come out जादा नहीं not much not much बहुत जादा too much too much किसकी चाल है whose move is it whose move is it यहाँ पर चाल का मतलब होता है move जैसे कि आप चतरन शेल लएं और आपको किसी से कहना है कि आप तुम्हारी चाल है तो आप move का word का use करेंगे कि चाल मीज़ move ठीक है तुम्हारी चाल your move your move जाको मत बहुत से लोग होते खिड़की दर्वाजे से इधर से उधर से जाका करते है तो उसको हम बोलेंगे don't peep don't peep ठीक ठंक से करो do it properly do it properly उपर देखो look up look up नीचे देखो look down look down फिर से कोई काम आपको कहना है किसी से कि फिर से करो ये चीज़ बहुत तुमने अच्छा गाया तो आप क्या कहेंगे once more या once again ठीक है once more या फिर once again फिर से कोशिश करो try again try again हिम्मत बनाई रखो stay strong stay strong फार दो पेज़ फारने को हम बोलते हैं tear up tear up जल्दी ठीक हो जाओ कोई बीमार है और अगर आपको कहना है कि जल्दी ठीक हो जाओ तो आप इंग्लिश में कहोगे get well soon get well soon अगर आपको किसी से कहना है कि मजे करो तो आप इसे इंग्लिश में बोलेंगे have fun have fun इसे ठूको अगर आप बच्चे जैसे कुछ भी मतलब मुह में ले लेते हैं तो आप कहेंगे कि इसको ठूक दो इसे ठूको तो आप इंग्लिश में कहेंगे spit it out spit it out आपको भी you to you to पहनो एक लो किसी से आपको कहना आए कि एक तो लो एक लो तो आप कहेंगे take one take one एक और लो take another take another चलो कुछ करते हैं let's do something let's do something मेरे साथ आओ come with me come with me उसे अकेला छोड़ दो leave him alone leave him alone मेरा सिर खाना बंद करो stop nagging me stop nagging me ये लीजिए take this take this उसे देखो look at him और हर अगर कोई लड़की है तो आप कहेंगे look at हर और अगर कोई लड़का है तो आप कहेंगे look at him यहीं रुख जाओ stop here stop here मुझे चलना चाहिए I must go I must go उसे कोशिश करने दो let him try let him try समझाओ उसे make him understand make him understand हल ढूंडो find the solution find the solution समय खतम जैसे आपको बच्चे से कहना है कि खेल का समय खतम तो आप कह सकते हैं time is up time is up वो फिर से बोलो say that again say that again मुझे उस पर यकीन है I believe him और her अगर लड़का है तो him और लड़की है तो her फिर मिलना see me again see me again बस ले लो just take it just take it उसे गुसा आ गया he got angry he got angry सब ठीक है all is well all is well उन्होंने मेरी सहायता की they helped me they helped me मैं दिखाता हूँ let me show let me show वैं काफी दूर है that's too far दूर की इंग्लिश होती है far तो that's too far अपनी जगे पर बैटो teacher होती है जैसे बच्चों से कहती है की अपनी जगे पर बैटो तो कहेंगे इंग्लिश में take your seat take your seat आपकी मिशेशता क्या है what is your specialty what is your specialty कोई नहीं जानता no one knows no one knows ये सब क्या है what's all this what's all this मैं साजा नहीं कर सकता I can't share I can't share मैं घर पर हूँ I am at home I am at home हम खो गए हैं we are lost we are lost तू पागल है क्या are you crazy are you crazy मैं जाँ shall I go shall I go हाँ तुम जा सकती हो yes you may go yes you may go तुम चले गए थे you left you left इसे आगे रखो keep it ahead keep it ahead समय पर आना come on time किसी से अगर आपको कहना है कि समय पर आना तो आप कहेंगे इंगलिश में come on time come on time शर्माओ मत don't be shy don't be shy अभी फोन रखो hang up now hang up now हमारी साथ आऊ come with us come with us मैं हिल नहीं सकता I can't move I can't move मैं समझता हूँ I understand I understand बहुत ज्यादा बड़ा है It's too big It's too big ठक गए हो क्या Are you tired? Are you tired? मैं अब ठक गया हूँ I am tired now I am tired now मैं बहुत व्यास्थ हूँ I am very busy I am very busy यह मुफ्थ है It's free It's free मुझे ट्राइ करने दो Let me try it Let me try it जल्दी कीजिये Make it quick Make it quick दर्वाजा खुलो Open the door Open the door इसे दुबारा पढ़ो Read it again Read it again क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ Can I help you? Can I help you? Hello कौन है? Hello Who is this? Hello Who is this? समझे की नहीं Got it Got it मैं ठीक हूँ I am okay I am okay उसका पीछा करो Follow him Follow him मैं तैर सकता हूँ I can swim I can swim मुझे केक अच्छा लगता है I like cake I like cake मुझे कुत्ते अच्छे लगते हैं I like dogs I like dogs कोई नहीं आया Nobody came Nobody came क्या मैं गलत था? Was I wrong? Was I wrong? यह क्या है? What is this? What is this? क्या तुम बीमार हो? Are you sick? Are you sick? उसको अंदर ले आओ Bring him in Bring him in तो guys आज मैं आज मैं आपको बहुती छोटे छोटे से sentences बता रही हूँ ठीक है इसको आपको अपने डेली लाइफ में यूज भी करना है ठीक है इन्ही sentences की help से आप बड़े sentences भी frame कर सकते हैं ठीक है तो चलिए आगे बढ़ते हैं अपना ध्यान रखना Take care कोई बात नहीं Never mind बहुत अच्छा Too good चिंता मत करो Don't worry मैं अभी आ रहा हूँ I am coming now बस काफी है That's enough चुप रहो Keep quiet Keep quiet मुझे खुशी हुई My pleasure My pleasure बहुत बढ़िया Very fine Very fine ये बहुत अच्छा है This is superb This is superb उन्में से कोई नहीं Any of them Any of them उन्में से कौन Who of them Who of them उन्में से कुछ Some of them Some of them उन्में से कोई नहीं None of them None of them उन्में से एक One of them One of them उन्में से कई Many of them Many of them उन्में से आदे Half of them Half of them उन्में से दो Two of them Two of them उन्में से सब All of them और कितना इसे लो टेक इट जल्दी आओ कम फास्ट देर मत करो क्या मुसीबत है बॉट ए बॉदर नहीं मतलब नहीं क्या पूछना है क्या करना है क्या पढ़ना है क्या पीना है कैसे हो बहुत बढ़िया एक्सिलेंट मैं भी ठीक हूँ I am also fine क्या हो रहा है What's up कुछ भी नहीं Nothing सब कुछ ठीक है Everything is fine बहुत अच्छा Very well और कुछ नहीं Nothing more Nothing more बस थोड़ा सा Just a little Just a little मुझे देखो Look at me Look at me कोई जरूरत नहीं No need No need जैसा को तैसा Tit for tat Tit for tat मेरा विश्वास करो Trust me Trust me तुम्हें पता है You know what You know what क्यों नहीं Why not Why not मैं घर पर हूँ I am at home I am at home इसे अभी करो Do it now Do it now पहली नजर में At first sight At first sight जाने भी दो Let it be Let it be तुम्हें सोना चाहिए You should sleep You should sleep क्या तुम्हें यकीन है Are you sure Are you sure मेरे पास आओ Come to me Come to me बार बार Again and again Again and again इसे लिखो Write it down Write it down उसके साथ जाओ Go with him Go with him मैंने उससे बात की I talked to him I talked to him मुझे देर हो रही है I am getting late I am getting late हमें देर हो गई We are late We are late ऐसा काम मत करो Don't do such things Don't do such things आपकी क्या राय है What's your opinion What's your opinion इसे कुछ मत कहो Don't tell him anything Don't tell him anything यह कौन है Who is it Who is it कितना गंदा How dirty How dirty मुझे लगता है I feel so I feel so बहुत गरीब हैं Very poor Very poor मैं ही क्यों Why me Why me हो गया It's done It's done कितना प्यारा How lovely How lovely अब क्या What now What now बहुत अच्छा Very good Very good कितना अच्छा How nice How nice जल्दी करो Hurry up Hurry up Oh prayer Oh dear Oh dear बेशक Of course Of course बस सुनो Just listen Just listen आप कैसे हैं How are you How are you समय क्या हुआ है What time is it What time is it क्या खबर है What is the news What is the news अच्छा दिन बीते Have a nice day Have a nice day हम कहां जा रहे हैं Where are we going Where are we going